Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 30 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, railway या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में देना है। Which veteran actor would be given the Dada Saheb Phalke lifetime achievement award for 2021? किस अभिनेत्री को 2021 का Dada Saheb Phalke lifetime achievement award दिया जाएगा? ऑप्शंस देख लेते हैं, मुमताज, सायरा बानू, जीनत अमान या फिर वहीदा रहमान। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और मैं बार-बार इस बात पर जोर दे रहा हूँ कि ये 2021 के लिए है। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि साल के लिए दिया जा रहा है। सो फॉर 2021। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। When is the International Translation Day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, SEPTEMBER 30। आपको जाना चाहिए हर साल 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है। साल 2023 में इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे का थीम है translation unveils the many faces of humanity. आपको जाना चाहिए 30 सितंबर ही क्यों चुना गया ये डे सेलिब्रेट करने के लिए, क्योंकि इस दिन जो सेंट जेरोम है इनकी पुण्यतिथि होती है। ये बाइबल ट्रांसलेटर हैं और इनको patron saint of translators consider किया जाता है। आपको जाना चाहिए जो universal declaration of human rights है, इसके पास गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है। क्यों? As the most translated document. ये सबसे ज़्यादा ट्रांसलेटेड डॉक्यूमेंट है जो universal declaration of human rights है। इसको 500 ज़्यादा लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया हुआ है। आपको जाना चाहिए यूनाइटेड नेशंस की 6 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, Arabic, Chinese, English, French, Russian, Spanish.
Which day is celebrated annually on September 29? उनतीस दिसंबर उनतीस सितंबर को प्रतिवर्ष कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है वर्ल्ड हार्ट डे। आपको जाना चाहिए वर्ल्ड हार्ट डे ये हर साल उनतीस सितंबर को मनाया जाता है। इसका मकसद रहता है कि लोगों में अवेयरनेस फैलाई जा सके, उनको ये रिमाइंड किया जा सके कि आपका जो हार्ट है उसकी जो है आप केयर कीजिए। इस बार वर्ल्ड हार्ट डे का थीम है use heart no heart. What is India's rank in the Global Innovation Index 2023? Global Innovation Index 2023 में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है 40। आपको जाना चाहिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 जारी किया गया है। आउट ऑफ 132 इकोनॉमीज भारत की रैंक 40 है। 132 में से भारत की रैंक 40वीं है। आपको जाना चाहिए भारत जो है पिछले कुछ सालों से, सात आठ सालों से जो है राइज होता आ रहा है इस इंडेक्स में। जहाँ 2015 में भारत की रैंक 81 थी, वहीं अब 2023 में 40वीं रैंक है, फोर्टी रैंक है। भारत ने lower middle income group category में टॉप भी किया है। आपको जानना चाहिए इंडेक्स का सिक्सटीथ एडिशन रहा, सिक्सटीन्थ एडिशन, और इसे रिलीज़ किया गया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो कि यूनाइटेड नेशंस की एक एजेंसी है। आपको जाना चाहिए इस रैंकिंग में अगर हम टॉप की कंट्रीज़ देखें तो स्विट्ज़रलैंड टॉप पर है, फिर स्वीडन है, फिर यूएसए है तीसरे पर, चौथे पर यूके है, पाँचवें पर सिंगापुर है। सिंगापुर याद रखिए, ठीक है, एशियन कंट्री पाँचवें नंबर पर है। ये पूछ लेते हैं ना बैंक एग्जाम में कौन सी एशियन कंट्री है टॉप फाइव में, तो सिंगापुर है। और जो रिपब्लिक ऑफ कोरिया है, एक और एशियन कंट्री, ये टेंथ पोजीशन पर है, दसवें नंबर पर है। अब इसमें ये बताया गया है कि जो ये टॉप फाइव इकोनॉमीज हैं, जो वर्ल्ड के 80 परसेंट यूनिकॉर्न्स हैं, वो इन फाइव इकोनॉमीज इकोनॉमीज से हैं। इकोनॉमीज जब भी यूज़ होता है इसका मतलब कंट्रीज़ की बात कर रहे हैं। कौन कौन सी कंट्रीज़ की? यूएस इन forty fifty four percent share, फिर China forty percent, India six percent, United Kingdom four percent and Germany two percent. फिर बताया है कि out of a total unicorn valuation of 3.8 trillion US dollar in 2023, US unicorns accounted for 2 trillion US dollar, followed by China and India with 193 billion US dollar. Where was the 14th edition of the Global Skills Summit held? वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है दिल्ली। आपको जाना चाहिए दिल्ली में ग्लोबल स्किल्स समिट का चौदहवां एडिशन हाल ही में आयोजित किया गया है। इसको Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry यानी कि फिक्की द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। इस इवेंट का थीम रहा building skills, empowering youth and creating a future. The summit aims to focus on creating a road map for a high quality industry led skilling ecosystem in India.
Where is the world second largest Hindu temple outside India located? Bharat के बाहर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है यूएसए। या तो आप कहेंगे ओवरऑल वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल, या फिर आप कह सकते हैं अगर हम मॉडर्न एरा की बात करें, आधुनिक युग की बात करें, तो उसमें वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल आप कहेंगे। तो देखिए अगर हम मॉडर्न एरा की बात करें, आधुनिक युग की, तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल ये भारत से बाहर जो है ये न्यू जर्सी यूएसए में कंस्ट्रक्ट हो रहा है और 8 अक्टूबर को इनॉग्रेशन इसका होगा। इसका नाम है बीएपीएस स्वामीनारायण अक्षरधाम और ये न्यू जर्सी यूएस में है। लगभग 12,500 वॉलेंटियर्स द्वारा इसको बनाने में सहयोग दिया गया है। 12 साल इसको लगे 2011 से 2023 तक। आपको बता दें the temple is possibly the second largest after Angkor Wat in Cambodia. Overall बात करें तो अंगोर वाट के बाद ये सेकंड लार्जेस्ट जो है हिंदू टेम्पल है। और अगर हम मॉडर्न एरा की बात करें, क्योंकि अंगोर वाट तो पहले का है, है ना, मॉडर्न एरा की बात करें तो ये लार्जेस्ट टेम्पल है आउटसाइड इंडिया। अंगोर वाट आप सभी जानते हैं ट्वेल्थ सेंचुरी का टेम्पल है, लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल है वर्ल्ड में, 500 एकड़ में फैला हुआ है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। Which states Vishwanath Ghat has been adjudged best tourism village of India 2023? किस राज्य के विश्वनाथ घाट को 2023 में भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव घोषित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम। आपको जानना चाहिए आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने अनाउंस किया है कि विश्वनाथ घाट को सेंट्रल जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है इसके द्वारा best tourism village of India 2023 के तौर पर चुना गया है। ये जो विश्वनाथ घाट है ये ब्रह्मपुत्र रिवर के किनारे पर है, इसे गुप्त काशी भी बोलते हैं और विश्वनाथ मंदिर के नाम पर इसका नाम रखा गया है। आपको जाना चाहिए अगर यहाँ पर कोई टूरिस्ट जाता है तो उमातुमुनी आइलैंड भी इसके पास में ही है, उसको विजिट कर सकता है। और इसी के ऑपोजिट में काजीरंगा नेशनल पार्क भी है, कार्बी एंगलोंग जो हिल्स हैं उनको भी देख सकते हैं। Which edition of Indo-Latin America Cultural Festival organized by the Indian Council for Cultural Relations held in New Delhi? भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा आयोजित इंडो लैटिन अमेरिका सांस्कृतिक महोत्सव का कौन सा संस्करण नई दिल्ली में हाल ही में आयोजित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है फोर्थ। आपको जानना चाहिए Indo Latin America cultural festival इसका फोर्थ एडिशन हाल ही में नई दिल्ली में Indian Council for Culture Relations द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है। थ्री कंट्रीज से थर्टी फोर आर्टिस्ट ने इसमें पार्टिसिपेट किया। थ्री कंट्रीज रही Colombia, Ecuador and Chile. ICCR के प्रेसिडेंट डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे आपको जानना चाहिए। Which countries have announced a new joint space venture under the I two U two group in New York? New York में किन देशों ने आई टू you to समूह के तहत एक नए संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है India, Israel, the United States and the UAE.
देखिए, India, Israel, United States and United Arab Emirates UAE, जो कि I two U two group के जो है पार्ट हैं, ठीक है, इन्होंने न्यूयॉर्क में एक जॉइंट स्पेस वेंचर की अनाउंसमेंट की है, which is aimed at creating a unique space based tool for policy makers, institutions and entrepreneurs. आप सभी को जानना चाहिए जो है आई टू you to है, यानी कि India, Israel, US, UAE, इसको वेस्ट एशियन क्वाड भी बोला जाता है और ये सभी कंट्रीज आर्टमिस एकॉर्ड्स की भी सिग्नेटरीज हैं। और ये जो हाल ही में ये जॉइंट स्पेस वेंचर साइन किया गया, ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जो सेवेंटी एट सेशन हुआ है न्यूयॉर्क में, उसके दौरान किया गया है। अब ये आर्टमिस एकॉर्ड्स जो है यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा प्रायोजित एक नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है। तो भारत भी इसका हाल ही में दो तीन महीने पहले सत्ताईसवां मेंबर कंट्री बना था। तो बेसिकली स्पेस में एक दूसरे देशों का सहयोग करने से संबंधित है ये Artemis Accords. I two U two group की अगर हम बात करें, इसका जो कंसेप्ट आया ये 18 अक्टूबर 2021 को जब इन चारों कंट्रीज़ के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, उस दौरान जो है इस आई टू you to को जो है इसका जो कंसेप्ट है वो उभर कर सामने आया। और ये जो ग्रुप है ये सिक्स सेक्टर्स में जो है आपसी मेल बढ़ाने पर कार्य करता है, जैसे water, energy, transportation, space, health and food security. ये याद रखिएगा सिक्स सेक्टर्स में। Who launch the capacity building plan for government employees in New Delhi? नई दिल्ली में सरकारी कर्मचारियों के लिए क्षमता निर्माण योजना किसने शुरू की? सही आंसर ऑप्शन डी है डॉक्टर जितेंद्र सिंह। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो कि union minister of state independent charge science and technology, M O S P M O, personnel public grievances, pension, atomic energy and space हैं। इन्होंने न्यू दिल्ली में capacity building plan for government employees launch किया है। The plan has been rolled out by the capacity building commission in consultation with the department of personnel and training. Which agency unveiled India's ageing report 2023? किस एजेंसी ने इंडिया एजिंग रिपोर्ट 2023 का अनावरण किया? सही आंसर ऑप्शन सी है यूएनएफपीए। देखिए यूएनएफपीए यानी कि United Nations Population Fund India, इन्होंने International Institute for Population Sciences IIPS के साथ मिलकर इंडिया एजिंग रिपोर्ट 2023 का अनावरण किया है। This report sheds light on the challenges, opportunities and institutional responses surrounding elderly care in India as India navigates a demographic shift towards an aging population. तो भारत आप सभी जानते हैं एजिंग पॉपुलेशन की ओर बढ़ रहा है, तो किस तरह से एल्डरली केयर जो है होनी चाहिए, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या क्या चैलेंजेस हैं, उस बारे में इस रिपोर्ट में दिया गया है। इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया है minister of social justice empowerment secretary Saurabh Garg के द्वारा, साथ ही UNFPA India representative Andrea M Wojnar के द्वारा।
Where did the Indian Navy flag off the Khamri Mo Sikkim expedition from? भारतीय नौसेना ने खमरी मो सिक्किम अभियान को कहाँ से हरी झंडी दिखाई? सही आंसर ऑप्शन बी है आईएनएस शिवाजी। आपको जाना चाहिए इंडियन नेवी ने एक शुरुआत की है, एक आउटरीच प्रोग्राम की शुरुआत की है ताकि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनके सेक्ट उनके साथ कनेक्ट हुआ जा सके। तो ये एक बेसिकली मोटर कार एक्सपीडिशन है, इसका नाम है खमरी मो सिक्किम यानी कि हेलो सिक्किम, और इसको आईएनएस शिवाजी से हरी झंडी दिखाई गई है लोनावाला महाराष्ट्र से। कहाँ तक के लिए? सिक्किम के लिए। डायरेक्ट सिक्किम नहीं जाएगी, पैंसठ सौ किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करेगी अलग अलग राज्यों से होते हुए चौबीस सितंबर से पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बीच में। बेसिकली तीन पार्ट हैं इसके। पहला पार्ट में जो है मऊ, झांसी, लखनऊ, वाराणसी, बागडोगरा जाएगी। उसके बाद सेकंड जो सेकंड फेज जो होगा उसमें सिक्किम सिक्किम जाएगी, ठीक है, गंगटोक वगैरह घूमेगी। फिर जो थर्ड फेज होगा उसमें कोलकाता, भुवनेश्वर, विशाखापट्टनम, हैदराबाद एंड पुणे जाएगी। The expedition planned over 22 days is partner with Maruti Suzuki India Limited along with IOCL as fuel partner. तो IOCL fuel partner है और मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड जो है इसका पार्टनर है। Which currency has emerged as the best performing currency of the September quarter in 2023? 2023 में सितंबर तिमाही में कौन सी मुद्रा सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्रा बनकर उभरी है? सही आंसर ऑप्शन सी है अफगानी। देखिए अफगानिस्तान की जो करेंसी है अफगान अफगानी, ये वर्ल्ड की बेस्ट परफॉर्मिंग यूनिट बनकर उभरी है अगर हम सितंबर क्वार्टर की बात करें तो तीन महीने के पीरियड में नाइन परसेंट का जो है इसमें बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है, क्योंकि फॉरेन एड का आया है यहाँ पर काफ़ी आया है, यूएसपी जो है यहाँ पर फंड रिलीज़ करता रहता है। While Afghani has recorded a forty percent gain in value over the past year, पिछले एक साल में फोर्टी परसेंट गेन देखने को मिला है अफगानी में, और ये थर्ड पोजीशन पर है यदि हम ग्लोबल करेंसी परफॉर्मेंस लिस्ट की बात करें। इससे आगे कोलंबिया है और श्रीलंका है, ऐसा ब्लूमबर्ग डेटा एनालिसिस ने कहा है। तो ये रिपोर्ट दी है ब्लूमबर्ग्स ने। Poonawalla Fincorp will issue co branded credit card in partnership with which bank? Poonawalla Fincorp किस बैंक के साथ साझेदारी में सह ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड जारी करेगा? सही आंसर ऑप्शन डी है इंडसइंड बैंक। देखिए पूनावाला फिनकॉर्प जो कि एक Cyrus Poonawalla group promoted non banking finance company है, इन्हें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से परमिशन मिल गई है कि आप इंडसइंड बैंक के साथ मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड इशू कर सकते हैं। आपको जाना चाहिए पूनावाला फिनकॉर्प के मैनेजिंग डायरेक्टर अभय बाटुडा है, बुताड़ा है। इंडसइंड बैंक की बात करते हैं, M D and C Sumant Kathpalia है, रजिस्टर्ड ऑफिस का पुणे महाराष्ट्र में है और कॉर्पोरेट ऑफिस मुंबई में है। टैगलाइन है वी केयर दिल से, we make you feel richer.
Which IT company has collaborated with Microsoft for generative AI? Generative AI के लिए किस IT company ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ सहयोग किया है? Right answer is option D, Infosys. आपको जाना चाहिए IT major Infosys, इसने माइक्रोसॉफ्ट के साथ कोलैबोरेट किया है to jointly develop solutions that leverage Infosys Topaz, Azure OpenAI service and Azure Cognitive Services. Both organizations are bringing together their respective artificial intelligence capabilities to enhance enterprise functions with AI-enabled solution across multiple industries. तो दोनों मिलकर AI पर काम करेंगे, ठीक है। ये टर्म काफ़ी चर्चा में रहता है, जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो जैसे चैट जीपीटी है ना, वो भी एक जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, यानी कि आप इस तरह का कोई प्रोडक्ट बनाएं जो नया कंटेंट दे सकता है, including audio, code, images, text, simulation, videos, AI के जरिए उसको जनरेटिव एआई कहते हैं, जनरेट कर रहा है जो। What is the expected bank credit growth rate for the current financial year according to CRISIL ratings? CRISIL rating के अनुसार चालू वित्तीय वर्ष के लिए अपेक्षित बैंक ऋण वृद्धि दर क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है 13 टू 13.5%। देखिए क्रिसिल रेटिंग्स ने कहा है कि जो बैंक क्रेडिट ग्रोथ रहने वाली है करंट फाइनेंशियल ईयर में, यानी कि फाइनेंशियल 24 में, ये 13 टू 30.5% रहेगी और फाइनेंशियल ईयर 25 में 13.5 टू 14% हो जाएगी बढ़कर। हालांकि कम है ये, अगर हम फाइनेंशियल 23 से कंपेयर करें उस वक्त 15.9% थी, ठीक है। ये कहा है क्रिसिल रेटिंग्स ने। बाकी इन्होंने ये बताया कि होलसेल क्रेडिट ग्रोथ जो है ये 11.5 से 12% तक रहेगी। जो जीडीपी है 6% रहेगी, पहले 7.2% इन्होंने बताई थी, इसी वजह से जो क्रेडिट ग्रोथ है वो जो है डिक्लाइन देखने के लिए मिल रहा है। Which financial services firm will add Indian government bonds into its key emerging market index from June 28, 2024? कौन सी वित्तीय सेवा फर्म 28 जून 2024 से अपने इमर्जिंग मार्केट सूचकांक में भारत सरकार के बॉन्ड को शामिल करेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है जेपी मॉर्गन चेस। देखिए JP Morgan Chase Indian government bonds को अपने बेंचमार्क इमर्जिंग मार्केट इंडेक्स में शामिल करेगी। इससे क्या होगा, भारत में जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन इनफ्लो है, वो बढ़ेगा। और जो ये गवर्नमेंट्स इंक्लूड, गवर्नमेंट बॉन्ड्स जो इंक्लूड करेगा ये Morgan Chase, JP Morgan Chase एकदम नहीं करेगा, 10 मंथ का पीरियड लेगा इसमें, 28 जून 2024 से 31 मार्च 2025 तक। इसका मतलब आप समझे, देखिए इसका मतलब क्या है, जेपी मॉर्गन चेस है तो एक लिस्ट है इसके पास जिसमें कई सारी कंट्रीज़ हैं, उनके बॉन्ड्स, उनके जो कंट्रीज़ की जो सरकारें हैं उनके बॉन्ड्स लिस्ट हैं, इनके पास एक ऐसी लिस्ट है, मतलब मैं लेमन लैंग्वेज में बता रहा हूँ आपको, सिंपल लैंग्वेज में।
मान लो कि यूनाइटेड किंगडम के बॉन्ड्स हैं, government bonds, US government bonds हैं, ठीक है। अब कोई इन्वेस्टर है तो वो देखेगा यार जेपी मॉर्गन ने इसे जो है भरोसेमंद बताया हुआ है तो इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अभी भारत उस लिस्ट में नहीं है, तो अब जेपी मॉर्गन कह रहा है कि हम जो भारत सरकार के बॉन्ड्स हैं उनको हम अपनी इस लिस्ट में शामिल करेंगे। तो उससे क्या होगा, अब कोई इन्वेस्टर होगा वो देखेगा अरे ये तो इस लिस्ट में है, जेपी मॉर्गन लिस्ट में भारत के भी, ठीक है, तो इसमें इन्वेस्ट करेंगे क्योंकि भरोसेमंद वो जो है हो सकते हैं, ठीक है, उस पर ट्रस्ट रहेगा। जैसे आपका एक रेस्टोरेंट होता है ना, रेस्टोरेंट आपका कोई फेवरेट रेस्टोरेंट होता है तो आप वहाँ पर जाते हैं, आपको पता है कि वहाँ पर जो मेन्यू है उसमें जो डिशेज़ हैं अच्छे तेल में बनी होंगी, है ना, अच्छे से बनाई होंगी, साफ़ सफाई रखी होगी, इसलिए आप वहाँ पर जाते हैं और वहाँ पर खाते हैं। कोई नई डिश ऐड होगी तो आप उसको ट्राई ज़रूर करेंगे क्योंकि आपको पता है कि अच्छे से बनाई होगी, साफ़ सुथरी बनी होगी। तो सेम सीन यहाँ पर है। तो अगर जेपी मॉर्गन इसको इंक्लूड कर रहा है, ठीक है, गवर्नमेंट बॉन्ड्स को, इसका मतलब जो हमारे बॉन्ड्स हैं उनकी जो विश्वसनीयता है वो बढ़ रही है। तो भारत में जो है फॉरेन फंड इनफ्लो जो है देखने के लिए मिलेगा, capital inflow. How long is the WFME recognition status awarded to National Medical Commission for? राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को WFME मान्यता कितने वर्षों के लिए प्रदान की गई है? सही आंसर ऑप्शन बी है टेन ईयर्स। आपको जाना चाहिए नेशनल मेडिकल कमीशन इंडिया, इन्हें World Federation for Medical Education recognition status प्राप्त हुआ है दस सालों के लिए। अब इस रिकॉग्निशन के साथ ही जितने भी सात सौ छः एग्जिस्टिंग मेडिकल कॉलेज हैं भारत में, वो ऑटोमेटिकली इस World Federation for Medical Education से जो है संबद्ध हो जाएंगे, एक्रीडेटेड हो जाएंगे, और जो भी नए मेडिकल कॉलेज बनेंगे अगले दस सालों में वो भी ऑटोमेटिकली इससे एक्रीडेटेड हो जाएंगे। इससे क्या होगा, जो भी इंडियन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं जो United States, Canada, Australia, New Zealand में पढ़ना चाहते हैं, जहाँ पर इस डब्ल्यू एफ एम ई का जो है प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए आपके कॉलेज का, ठीक है, तो वहाँ पर उनके लिए आसानी हो जाएगी। What is the name of the new marine tardigrade species that has been named after former President APJ Abdul Kalam? नई समुद्री टार्डिग्रेड प्रजाति का नाम क्या है जिसका नाम पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है बैटलपिस कलामी। ये क्वेश्चन हिंदी वाला ना थोड़ा गड़बड़ हो गया है ना, अब्दुल कलाम जी बाद में इसमें लिखे गए, माफ़ कीजिएगा। देखिए Cochin University of Science and Technology, इसके रिसर्चर्स रिसर्चर्स ने एक मैरीन टार्डिग्रेड की न्यू स्पीसीज को आइडेंटिफाई किया है और इसका नाम इन्होंने late former president and scientist APJ Abdul Kalam के नाम पर रखा है। ये न्यू स्पीसीज तमिलनाडु के मंडपम से डिस्कवर की गई है और बैटलपिस इस जीनस से बिलोंग करती है, इसका नाम रखा गया है बैटलपिस कलामी।
How many tiger reserve does Madhya Pradesh now have with the addition of the Veerangana Durgavati tiger reserve? Veerangana Durgavati tiger reserve के बनने से मध्य प्रदेश में अब कितने टाइगर रिजर्व हो गए हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है सेवन। आपको जाना चाहिए मध्य प्रदेश, जहाँ पर कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा टाइगर्स हैं, इन्होंने एक और टाइगर रिजर्व को जो है नोटिफाई किया है। इसका नाम है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। ये मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व होगा और भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व होगा। ठीक है, आपको बता दें ये सागर, दमोह और नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है फैला हुआ है। साथ ही Nauradehi wild life sanctuary and Durga Devi wild life sanctuary भी इस टाइगर रिजर्व का पार्ट होंगे। अब तक मध्य प्रदेश में सिक्स टाइगर रिजर्व थे, कान्हा, बांधवगढ़, सतपुड़ा, पेंच, पन्ना एंड संजय डुबरी। आपको जानना चाहिए अगर हम status of tigers co predators and prey in India 2022 report की बात करें, जिसे national tiger conservation authority and wild life institute of India द्वारा इस साल जुलाई में लॉन्च किया गया था, उसके अनुसार मध्य प्रदेश में हाईएस्ट नंबर ऑफ टाइगर्स है हमारे देश में, उसके बाद कर्नाटक में है, फिर उत्तराखंड में है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Who is Pranati Nayak? Indian gymnast हैं ये। Green ammonia imported through which port for the first time recently? V O Chidambaranar port, Thoothukudi, Tamil Nadu. Which group's leaders endorsed road, uh, Goa Road Map and Travel for Life program G20? Which javelin thrower won India Grand Prix 5 in Chandigarh with a throw of 82.53 meter? Kishore Jena. US and which Southeast Asian country signed deal on semiconductor supply chains to expand in support of US industry? Answer is Vietnam. Which district in Tamil Nadu has set a new world record by constructing 1546 farm ponds in just 30 days as part of MNREGA scheme? Answer is Tirupattur. आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Natarajan Sundar is MD and CEO of which agency? Which bank's MD and CEO S Krishnan has resigned? Which country unveiled its cutting edge main battle tank the Merkava Mark 5, also known as Barak? Name the founder of the Grameen Bank against whom the Bangladesh government initiated legal proceedings. Which fantasy gaming company in India received the largest ever indirect tax notice in India's history? What is the name of the world's largest flower genus that is facing extinction primarily due to habitat destruction? छः के छः क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, आंसर कीजिएगा। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें अवश्य ही बताइएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.